Hello friend, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, सेफ़ होंगे, मज़े में होंगे। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चटपटी अरबी की रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं चटपटी अरबी। तो इसके लिए मैंने अरबी को धोकर इसे कुकर में डाल दिया है, थोड़ा सा पानी डाल दिया है और नमक डाल दिया है। तो इसे उबाल लूँगी, यानी कि एक से दो सीटी हाई फ्लेम पे दे दूँगी और ये उबल जाएगा। उसके बाद मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है। इस कढ़ाई को पहले मैंने सीज़न कर लिया है, यानी कि थोड़ा सा नॉन स्टिकी जैसा बना लिया था। मैंने क्या किया था, हल्का सा ऑयल लगाकर इसे हाई फ्लेम पे रख दिया था और जैसे ये धुआँ निकलने लगा तो मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया और फिर से इसे गर्म करके ऑयल डालकर तड़का दे रही हूँ। तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल डाला है, थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा राई डाला है और लाल मिर्च डाल दिया है। तो जैसे ही यहाँ पे लाल मिर्च और जीरा तड़कने लगेगा, जीरा ब्राउन हो जाएगा तो मैं डाल दूँगी इसमें अरबी। अरबी को मैंने छील लिया है, छील कर काट लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, अच्छी बनती है। तो मैं कहूँगी कि इस रेसिपी को देखने के बाद आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चटपटी सी, तीखी सी अच्छी लगती है। तो चलिए यहाँ पे मेरा जीरा ब्राउन हो गया था तो मैंने अरबी को डाल दिया है। तो देखिए अरबी के इतने छोटे-छोटे टुकड़े कट करने हैं और उसको डाल देना है। तो यहाँ पे जैसे ही थोड़ा अरबी फ्राई हो जाएगा तो मैं इसमें डाल दे रही हूँ कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता को आप तड़के के समय भी डाल सकते हैं, बट मैंने अभी डाला है। और उसके बाद इसको थोड़ा और फ्राई करेंगे। फ्राई थोड़ा होने के बाद मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद इसको थोड़ा सा और फ्राई करेंगे। यहाँ पे मैंने जो फ्लेम है वो मीडियम रखा है, बहुत ज़्यादा लो नहीं है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं है। और अब बारी है मसाले डालने की, तो हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, ये सारे मसाले इसमें मैंने अभी डाल दिए हैं। इसको डालकर भी थोड़ी देर फ्राई करूँगी। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, बट इमीडिएटली मैं इसमें नहीं डालूँगी, थोड़ा इसको पहले फ्राई कर लूँगी, उसके बाद मैं इसमें डालूँगी अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से बहुत ही चटपटा खट्टा सा टेस्ट आएगा इसमें। तो देखिए फ्राई हो गया है। तो अब मैं इसमें डालने वाली हूँ थोड़ा नमक, क्योंकि नमक मैंने उसी समय डाला था जब मैं इसको बॉयल कर रही थी, तो उससे ज़्यादा नमक इसमें जाता नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे अभी नमक डाला है। और मैंने नमक थोड़ा सा ज़्यादा ही डाला है क्योंकि जब मैं इसमें अमचूर पाउडर ऐड करूँगी तब ये नमक बैलेंस हो जाएगा।
देखिए इस तरह से चलाते हुए इसे फ्राई कर लेना है। ये सूखी वाली अरबी की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है, चटपटी बनती है। तो देखिए यहाँ पर लिया है मैंने अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर की जगह आप चाट मसाला भी ले सकते हैं और ये बहुत ही अच्छी बनती है, जल्दी बन जाती है, चटपटी सी बनती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा सूखी वाली अरबी की सब्ज़ी। तो यहाँ पर मैंने अमचूर पाउडर को डालकर भी थोड़ा चला लिया है। इसे अच्छे से फ्राई करना ज़रूरी है। आप चाहे तो इसे नॉन स्टिक में फ्राई भी कर सकते हैं, बट चूँकि नॉन स्टिक मैं यूज़ करती नहीं हूँ इसलिए मैंने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई ली है, उसको सीजन कर लिया था और उसके बाद इसको बनाया, इसलिए ये चिपक नहीं रही है। अगर नॉर्मल कढ़ाई रहती तो ये थोड़ी सी चिपकती, इसलिए जब भी आप लोहे की कढ़ाई को नॉन स्टिक जैसा यूज़ करना चाहें तो ये तरीका ज़रूर अपनाइएगा। और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर दिया है और गरम मसाला ऐड करने के बाद भी मैं दो से तीन मिनट इसे और पकाऊंगी और उसके बाद ये रेडी हो जाएगी। तो यमी यमी अरबी की सब्ज़ी बन गई है और लास्ट में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता। तो यहाँ मैंने थोड़ा नहीं, थोड़ा ज़्यादा ही डाल दिया है ताकि ये बहुत ही अच्छा टेस्ट लेके आए। तो मेरी अरबी की सब्ज़ी तो बन गई। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you, thanks for watching. मिलूँगी एक नई रेसिपी में, नई वीडियो में कुछ नए चीज़ों के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।